कि एक हजार उपे से हम 187 करोड, 63,47,180 रुपे कैसे कमा सकते हैं। तो डोंट वरी, इस वीडियो को आप पूरा देखेगा, क्योंकि इसके एंड में हम ये कैलकुलेशन्स देखेंगे with proof। Anyways, क्या आपको पता है कि Jim Simons ने Warren Buffett से 3 गुना जादा रिटर्न लिया और वो भी 30 सालों तक, लेकिन फिर भी उनकी wealth Warren Buffett से कम है। आपके पास कितने पैसे हैं इन्वेस्ट करने के लिए, R यानी कितना rate of interest हम ले सकते हैं, और T यानी time, और क्योंकि कम age में उनके पास पैसे तो थे नहीं, लेकिन उन्होंने ये नहीं बोला कि मैं तो छोटा हूँ, मेरे पास पैसे नहीं है, और अभी मैं क्या कर सकता हूँ बलकि उन्होंने ये सोचा कि बेशक पैसे नहीं, लेकिन time तो बहुत हैं, और rate of interest को मैं अपनी skill से बढ़ा सकता हूँ, इसलिए compounding मेरे ले काम कर सकते हैं, वैसे ही हमें भी सोचना चाहिए कि बेशक हमारे पास अभी कम पैसे हैं, लेकिन हमारे पास अभी time है, जो इस equation में available हैं, और उतना time किसी 40 साल के इनसान के पास नहीं होगा, बेशक वो साल के, एक करोड पे ही क्यों न कमा रहा हैं, तो इस वीडियो में हम detail में ये देखेंगे कि हम किसमें और कैसे invest कर सकते हैं, अपने पहले 1000 रुपे को, so let's start my dear brothers and sisters, okay तो अब हम imagine करते हैं कि आपके और इची जॉब लगेगी और उसे पता नहीं कितने 1000 रुपे कमा लूंगा, लेकिन आप, आप थोड़े intelligent हैं, long visionist हैं, आपको पता है कि compounding क्या है, जब interest के उपर interest मिलता है, तो छोटा amount भी बड़ा हो जाता है, लेकिन invest कहां किया जाए सवाल तो ये है, let's say आप nifty 50 में 20 साल स पैसे 50 साल तक पैसे invest करने लग जाते हैं, तो 30 साल बाद, यानि 50 की उमर में, आपके पास 60 लाग के करीब extra cash होगा, जबकि आपने इन 30 सालों में total amount सिर्फ 3,60,000 पे ही invest किया है, और वो भी किष्टों में, इसकी calculation ये रही, अगर आप इसमें interested हैं, तो इसके screenshot ले सकते हैं, या slow motion में देख सकते हैं, इसमें हमने rate of interest 15% लिया है, 15% का real example, with real data, हम आगे देखेंगे, anyways, ये 60 लाग रुपे जो आपको मिलेंगे, ये एक extra amount है, इसके लावा अगर हमने और पैसे invest करे होंगे, तो ये amount बहुत बढ़ा होगा, अब ज़रा देखते हैं कि आपके best friend के साथ क्या हुआ होगा, उसे होच आता है 30 साल के उमर में, और वो आपसे 3 गुना जादा, 3,000 पे हर महीने invest करने लग जाता है, इसके बावजूद उसके पास 50 की edge में 17,00,000 रुपे आपसे कम होंगे, यानि सर्फ 43,00,000 रुपीज होंगे, ये रही आपके friend की investment calculation, इसे भी आप ए रिटर्न दे सकता है, इसके बारे में अगर आपको और जानना है, तो इसके बारे में अगर आपको और जानना है, तो इसके बारे में अगर आपको और जानना है, तो इसके बारे में अगर आपको और जानना है, तो इसके बारे में अगर आपको और जानना है, तो इसके बा नहीं है अगर हम चाहें तो कभी भी SIP को बंद करवा सकते हैं या फिर उसमें ज़ादा पैसे डाल सकते हैं या कम पैसे डाल सकते हैं या इवन पैसे निकाल भी सकते हैं और हम पर कोई कोड केस नहीं होगा second reason जिसकी वज़े से लोग सिर्फ चल्दी बंद कर देते हैं वो है volatility यानि market में उतार और चड़ाव जिसे लोग risk समझ लेते हैं चलिए इसे एक real example से समझते हैं ये nifty 50 का actual data है इसमें सबसे पहला column investment date है यानि जिस दिन हम nifty 50 में पैसे invest करेंगे second column cumulative invested amount है यानि अभी तक हमने कितने पैसे in total invest कर चुके हैं और third column है market value यानि हमारा invested पैसा अब कितना हो चुका है तो पहली row में हम 30 जून 1999 को 1000 पे invest करते हैं तो वो 1000 पे ही रहेंगे एक महीने के बाद यानि 30 जून 1999 को दोबारा से 1000 पे invest की तो total पैसे जो अभी तक हमने invest किये हैं वो है 2000 क्यूंकि 1000 पिछले महीने किये थे और 1000 इस महीने और इसकी market value होगी है 204 रुपे इस movement में maximum लोग खुश हो रहे हैं कि वाउ हमारे 2000 रुपे 204 रुपे में convert हो गे हमारे पैसे बढ़ रहे हैं और 104 रुपे हमने दो महीने में ही कमा लिये जिसका मतलब है कि हमने approximately 5.2% दो महीने में earn किये यानि साल के 30% के आसपार हम तो तहलका मचा देंगे लेकिन reality में कोई तहलका नहीं मचा है अभी हम आगे देखते हैं हमारे investment के 30 महीने तक हम 3000 रुपे invest कर चुके हैं और वो बन गए हैं 3287 रुपे चौथे महीने 4000 रुपे बन गए हैं 466 रुपे यहां तक सब ठीक था लेकिन 5th महीने अभी तक total investment हमने की है 5000 रुपे की जो बन चुके हैं 4834 रुपे अब आप बोलेंगे या यह क्या मैं तो loss में चला गया अब आपको इस theory पर doubt हो होने लगेगा अगले कुछ महीने फिर situation ठीक होगी लेकिन फिर दुबारा से 14, 15, 16 मन्त में आपके NAV की market value आपकी investment से भी कम है आप सोचेंगे यार साल हो गया है 14 मन्त चल रहा है इससे अच्छा तो मैं किसी bank की FD में जमा करवा देता और यह चीज चलती रहेगी इसे ही volatility क देखो आपको 2 साल से जादा समय हो चुका है invest करते हो हैं हर महीने 1000 रुपे लेकिन इन 28,000 रुपीज की value 20,267 रुपीज है पूरे 4 साल के बाद 48,000 रुपे की value 42,838 है इस वग मैक्सिमम लोग बोलेंगे क्या बिकार चीज है यार पैसे बाहर निकालो बिकार की video देखी थ या जॉन बॉगल जिन्होंने ये थियोरी दी है ये भी idiot है और जैसे ही आपने पैसे निकाले आपको loss हो गया क्यूंकि stock market में actual loss या profit तो पैसे निकालने में होता है वनना ये तो paper loss ही था लेकिन जो SIP को actual में continue रखेंगे और आगे बढ़ते रहेंगे वो ही return पापाएंगे तो 30-10-2007 में जो लोग अभी तक total एक लाख एक हजार पे invest कर चुके हैं उनके पैसे हो गए हैं 4,12,916 रुपे जो दुबारा से अब कम या जादा होते रहेंगे 2nd May 2017 तक आप total invest कर चुके हैं 2,15,000 रुपे और आपका total amount हो चुका है 9,29,510 रुपे और फाइनली अगर हम आज तक ही बात करें यानि 30th August 2021 तक तो अभी तक हम invest कर चुके हैं 2,67,000 रुपे और आपके NAV की total market value है 18,68,206 रुपे यानि 18,00, रुपे और अगर इसका हम percentage return दे 15.3% और ये volatility reason है जिसकी वज़ा से कोई invest नहीं करता इसलिए Warren Buffett कहते है Whenever I buy stocks, I assume market is closed for next 5 years यानि जब मैं company के shares लेता हूँ तो मैं ये assume करता हूँ कि market अगले 5 सालों के लिए बंद है क्योंकि उन्हें पता है कि उनके shares की value बढ़ती रहेगी और कम होती रहेगी और volatility share market का nature है अगर आप जादा invest करते तो वो exponentially grow करता एनिवेज देखिए Warren Buffett ने अपनी पहली investment करी थी 11 साल में, let's say हम 9 साल लेट हो चुके हैं और हम investment स्टार्ट करते हैं 20 साल की उमर में, 1000 पे हर मन्त हम पैसे डालते रहते हैं और लाकों की नौकरी लगने पर भी हम कुछ पैसे increase नहीं करते हैं, देखो अभी Warren Buffett की age हो चुकी है 91 years और उनकी net worth है 6.4 lakh करोड रुपीज, आप मुझे बताओ कि अगर आप में कोई skill set नहीं है, सिर्फ index fund में ही हम invest करते रहते हैं, तो आपकी net worth at the age of 91 years क्या होगी? अगर हम index fund का 15% rate of interest मानें और महीने के हम 1000 पे यानि साल के सिर्फ 12,000 पे invest करते रहें, तो अगर हम 20 साल से start करते हैं, तो 91 years की age में हमारे पास होंगे 187 करोड, 63,47,170 रुपीज और 11 पैसे, ये रही इसकी calculation, इसे भी हम चाहें तो detail में देख सकते हैं, I mean not bad हमें तो Warren Buffett कितन किसी भी company की, annual report पढ़नी ही नहीं थी, सिर्फ 1000 पे हर महीने खुद बखुद automatically, index 1 में जाते रहते हैं, हम में से जो लोग सोचने हैं कि या 91 साल तक तो पता नहीं जीएंगे भी या नहीं, फिर क्या फायदा, फिर मुझे ये बताओ कि आप खुद तो अपने को Warren Buffett से compare कर र प्रू में जादा पैसे नहीं है, तब भी हमारे पास compounding के magic के लिए, time और interest rate है, फिर हमने देखा कि index fund में generally, लोग इसलिए continue नहीं कर पाते, क्योंकि उसकी volatility, यानी उतार चड़ाव है, इसके लावा हमने देखा कि सिर्फ कोई bank की EMI loan की तरह नहीं है, कि अगर हम invest नहीं कर हम जब चाहें इस से बंद कर सकते हैं, जादा पैसे डाल सकते हैं, या फिर पैसे निकाल सकते हैं, दोस्तों, अगर आपके घर में कोई भी young person है, तो उसके साथ ये video ज़रूर शेयर करें, ताकि वो भी investing को समझ पाए, इंडेक्स fund पर, जॉन बॉगल ने एक बहुत ही awesome book ल